नमस्कार में देख्षा सिंग और बोल लिसकाई में आपका स्वागत है सनातन धर्म में विश्व कर्मा को निर्मान इवं सरजन का देरता माना जाता है तक्नीकी जगत के भगवान विश्व कर्मा की पूजा के तेहार 17 सितंबर दिन मंगलवार को मनाया जाएगा इसे विश्व कर्मा जयनती भी कहा जाता है शास्त्रों के अनुसार भगवान विश्व कर्मा का जन माग शुकलित रेयोदशी को हुआ था इसलिए इनको भगवान शिव का अवतार भी माना जाता है विशु कर्मा को दुनिया का पहला वास्तुकार और इंजीनियर की उपाधी दी गई है तो आईए जानते हैं विशु कर्मा की पूजा विधी और क्या है इस पूजन का शुब मुहर। भगवान विशुकर्मा के बारे में बताया गया है कि ये देवताओं के अश्ट श्रस्त महल और आभूशन आदी बनाने का काम करते हैं। भगवान विशुकर्मा की पूजा के दिन फैक्टरियों आफिस और उद्योगों में लगी हुई मशीनों की पूजा की जाती है। सबसे पहले अक्षत, फूल मिठाई, फल रोली, सुपारी धू, रक्षा सूत्र मेज, दही और भगवान विशुकर्मा की तस्वीर इत्यादी की विवस्था कर लें। इसके बाद अस्टदल की बनी रंगोली पर सतनजा बनाएं। फिर श्रद्धा और विश्वास के साथ विशुकर्मा जी की मूर्ति या फोटो पर फूल चढ़ा कर कहें। विश्वकर्मा या नमो नमा का मंत्र पढ़कर सभी मशीनों विश्वकर्मा पर और कलश पर चारो तरफ छिड़क दें। साथ ही फूल भी चढ़ा दें। फिर भगवान को मिठाई खिलाएं। इसके बाद फैक्टरी दुकान आफिस जिस जगह पर भी आप पूजा कर रहे हों अपने कर्मचारियों और दोस्तों के साथ भगवान विश्वकर्मा की आरती करें। और प्रशाद बाटें। विश्वकर्मा पूजा का शुब महुर्थ संक्रानती समय सुबह साथ बच कर दो मिनिट से है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही इसी तरह के अन्य जानकारियों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ।